की इस वीडियो में first of all we are going to talk about the habitat and niche. Habitat और niche हम एक टेबल फॉर्म में पढ़ेंगे, जिससे हमें विद एग्जांपल पढ़ेंगे तो चीज़ें और क्लियर होगी। फिर उसके बाद we are going to talk about the types of niche, जिसमें हमारा Fundamental niche है, Realized niche है, फिर spatial niche, trophic niche, multi dimensional और hypervolume niche. फिर उसके बाद लास्ट में ब्यूटीफुल कलरफुल डायग्राम हम इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट और Guilds भी समझेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जानेंगे Habitat और Niche के बारे में। देखिए Niche बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछता है, और ये जो Niche का जो कॉन्सेप्ट है ना वो Grinnell साहब ने दिया था, यहाँ पे यहाँ से याद रखिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम Habitat की बात करें तो Habitat होता क्या है। Habitat इन्वायरमेंट का वो जगह प्लेस होता है जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म रह सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सारे कंडीशंस अवेलेबल होंगे एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को रहने के लिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहने के लिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊँ, पहाड़ की चोटी है, वहीं नीचे प्लेन एरिया में हम लोग का घर बना हुआ। तो यहाँ पे इन्वायरमेंट दोनों हमारे लिए इन्वायरमेंट है, मगर इन्वायरमेंट का पहाड़ का चोटी हमारे लिए Habitat नहीं है। क्यों? क्योंकि पहाड़ की चोटी में आपके लिए कंडीशंस अवेलेबल नहीं है ज़िंदा रहने के लिए। वहीं आपके घर में या नीचे जो है प्लेन एरिया वहाँ पे सारे कंडीशंस अवेलेबल है। तो Habitat क्या हुआ, इन्वायरमेंट का वो हिस्सा जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म रह सकते हैं या रहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म को रहने के लिए खाना पानी सारे जो है ना सहूलियतें अवेलेबल होती है। वहीं अगर हम Niche की बात करें तो Niche होता क्या है, Niche होता है आपका role or function played by organism in that particular habitat. Means उस Habitat के अंदर सारे Habitat में तो यूज़ नहीं करेगा, एक पर्टिकुलर Habitat में रह के जो आपका ऑर्गेनिज्म जो है ना अपने रोल्स या फंक्शंस प्ले करता है ना, वो हमारा क्या हो जाता है, Niche हो जाता है। तो ब्रॉडली अगर हम कहें तो Habitat जो है ना आपका एड्रेस ऑफ ऑर्गेनिज्म होता है। वही अगर हम Niche की बात करें तो वो उस ऑर्गेनिज्म का प्रोफेशन, मीन्स वो ऑर्गेनिज्म कौन सा काम करता है वो हमें बताएगा। Habitat एक तरह से हमारा फिजिकल प्लेस होता है, मीन्स जहाँ पे वो ऑर्गेनिज्म रहता है। वहीं Niche हमारा वो ऑर्गेनिज्म कौन से पर्टिकुलर जगह पे रह रहा है, that means microhabitat के साथ साथ उस ऑर्गेनिज्म जो है वहाँ पे कौन सा एक्टिविटी मीन्स कौन सा फंक्शन रोल प्ले कर रहा है वो भी बताएगा। Habitat हमारे लिए स्पेसिफिक नहीं होता, सारे species के लिए कॉमन होता है। वहीं Niche जो है उस पर्टिकुलर species के लिए एकदम से स्पेसिफिक होता है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो Habitat जो है ना can be shared by many organism without competition. वहीं अगर हम Niche की बात करें तो दो ऑर्गेनिज्म Niche कभी भी शेयर नहीं कर सकता। अगर इनमें शेयरिंग होगी तो आपस में competition होगा और कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल के थ्रू एक को वहाँ से हटना पड़ेगा। तो that means Niche में आपकी शेयरिंग बिल्कुल भी नहीं होती है। तो कुल मिला के इस सारे पॉइंट को समझने के लिए ये वाले दो डायग्राम देखिए, ये सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ रहे हैं और ये इनका टीचर है ये वाला। तो इन सब का अगर हम बताएं कि ये सारे स्टूडेंट्स कहाँ पे पढ़ते हैं तो यहाँ पे इनका स्कूल का नाम होगा। तो ये स्कूल इन सब के लिए और इन सब टीचर्स के लिए सेम है, that means ये स्कूल इनका एड्रेस है। तो ये, ये स्कूल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, इनका Habitat रिप्रेजेंट कर रहा है। वहीं अगर हम Niche की बात करें तो प्रोफेशन हमें पता करना है, उस स्कूल में जाके ये स्टूडेंट्स पढ़ाई कर रहे हैं और वो टीचर पढ़ाता है, मीन्स ये प्रोफेशन बताता है Niche हमें। फिर उस तरह से अगर हम देखें तो Habitat एक तरह से जो है ना एक फिजिकल प्लेस होता है, मीन्स ये स्कूल या कॉलेज इन सब का जो है ना एक फिजिकल प्लेस है, ये इन सब का Habitat है। वहीं Niche की बात करें तो हमें ये चीज़ पता करता कि उस स्कूल में कौन से क्लासरूम में कौन से सीट पे बैठ के ये स्टूडेंट पढ़ाई करता है, तो कौन से सीट पे बैठा है ये इसका microhabitat हो जाएगा, ये niche हो जाएगा। साथ में ये स्टूडेंट यहाँ पे कौन सा एक्टिविटी मीन्स यहाँ पे पढ़ाई कर रहा है, तो ये आपका niche हो जाएगा। देखिए habitat हम लोगों ने कहा ये स्कूल सबके लिए कॉमन है, सब लोग आपस में शेयर करते हैं विदाउट competition. मगर जब आप बात niche की आती है तो वहाँ पे शेयरिंग नहीं होती। अभी हम लोगों ने कहा ये वाला स्टूडेंट सीट नंबर वन पे बैठ के पढ़ाई करता है, तो इस स्टूडेंट का जगह जो है ना फिक्स है सीट नंबर वन, इस स्टूडेंट की जगह पे कोई दूसरा नहीं आ सकता, तो niche की शेयरिंग नहीं होते। वही उसी तरह से ये टीचर फॉर एग्जांपल एट एक स्पेसिफिक टाइम, ये मान लीजिए ग्यारह बजे बॉटनी पढ़ाता, तो ये बॉटनी का टीचर ग्यारह बजे यहाँ पे बॉटनी का टीचर ही आएगा, इसके जगह पे कोई दूसरा नहीं आ सकता, ये इनका niche है। अगर कोई दूसरा टीचर आना है ना तो इनको यहाँ से हटना पड़ेगा। That means niche जो है ना इसकी जो एक तो स्पेसिफिक होती है, दूसरा niche की शेयरिंग बिल्कुल भी नहीं होती है। अगर ब्रॉडली हम और कहें तो habitat होता क्या है, habitat हमारा वो प्लेस है इन्वायरमेंट का जहाँ पे एक ऑर्गेनिज्म को फूड मिलता है, अपने मेट मिलता है और अपना प्रेडेटर जो उनको मिलता है, जहाँ जिस जगह पे मिलता है वो हमारा habitat है। वही अगर हम niche की बात करें तो उस जगह पे उस ऑर्गेनिज्म को फूड कैसे मिल रहा, वो फूड कैसे डिराइव कर रहा, कैसे अपने मेट के साथ रिप्रोड्यूस कर रहा और अपने को कैसे बचा रहा है प्रेडेटर से, वो आपका niche हो जाएगा। और habitat के अंदर सारे पैरामीटर्स आते हैं, all biotic and abiotic parameters. वही niche की बात करें तो यहाँ पे सिर्फ सिलेक्टेड पैरामीटर्स आएंगे जो कि पर्टिकुलरली उस species से रिलेटेड होगा। सो नेक्स्ट है हमारा टाइप्स ऑफ niche. ढेर सारे niche के टाइप्स हैं। इसमें सबसे पहले हम जानेंगे Fundamental niche. Fundamental niche क्या होता है? जब कोई organism without any competition, without any disturbance रह रहा हो, that means no interference of कोई दूसरे species का इंटरफेरेंस नहीं होता, वो हमारा क्या होता है? Fundamental niche. फॉर एग्जांपल ये येलो कलर फंडामेंटल, आपके पास एक शिप है तो ये शिप आपका पूरा मान लीजिए ग्रासलैंड एरिया है, ये शिप फ्रीली घूम सकता, तो ये इन सब का पूरा एरिया ग्रासलैंड एरिया, इसका क्या हो गया? Fundamental niche. नेक्स्ट हमारा realized niche, means when two organism live in same niche in competition. अब आपके पास एक शिप था, अब आपने एक काउ भी लाया अपने इस ग्रासलैंड में, अब क्या हो गया, ये दो ऑर्गेनिज्म जो है ना विद competition रह रहा है, that means ये आपका क्या हो जाएगा, that is your realize niche. और यहाँ पे याद रखिएगा पहले शिप फ्रीली घूम रहा था, अब यहाँ पे काउ भी आया है, तो अब इस शिप कंपिटिटिव कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म आया, इसका niche ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है। और यहाँ पे याद रखिएगा in most of the cases जो है ना Fundamental niche से आपका Realized niche हमेशा छोटा होता है। अभी जस्ट हम लोगों ने देखा कि in most of the cases आपका Fundamental niche जो है ना वो ब्रॉड होता है, बड़ा होता है as compare to realize niche, but ये सारे कंडीशन में नहीं होता। इस चीज़ को समझने के लिए ये वाला डायग्राम देखिए, ये एक फंजाई है और ये एक अलगी है। अलगी जो है वो आपका ऑटोट्रॉपिक होता है, फंजाई हेटेरोट्रॉपिक होता है। ये मान लीजिए ये येलो कलर से शो कर रहा है, ये इस फंजाई का niche है, और ये ग्रीन कलर का ये वाला एरिया है ना इस अलगी का niche है, विदाउट competition रह रहा, और ये कुल मिला के इन दोनों का ये इसका Fundamental niche है और ये इस अलगी का Fundamental niche है। जब आपस में ये दूसरे एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन करे और ये फंजाई जो है ना और इस अलगी के साथ competition करे, मींस एक दूसरे के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट हो, तो उस केस में आपका Realized Niche जो है ना इसमें देख सकते हैं, देखिए फंजाई का भी छोटा हो रहा, साथ में अलगी का भी Niche जो है ना रियलाइज मीन्स एक्चुअल competition में छोटा हो रहा। वहीं that means जब भी आपस में एक Fundamental niche को छोड़ने के बाद इन दोनों के जो competition में इन दोनों के ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, तो आपका Fundamental niche जो है ना वो बड़ा होता है as compare to the realize niche आपका छोटा हो जाता है। वहीं दूसरे केस में मान लीजिए फंजाई और अलगी का हमें पता lichen, it is the type of association lichen, जिसमें अलगी और फंजाई आपस में एक दूसरे के साथ सिम्बायोटिकली मीन्स एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, एक तरह से एक पॉजिटिव इंटरेक्शन होगा। देखिए जैसे ही ये दोनों आपस में आया, देखिए अलगी ने भी, देखिए अलगी का इतना छोटा सा एरिया था पहले जब Fundamental niche था विदाउट, जो ही इस फंजाई के साथ ये आया, तो Lichen के केस में मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ऐसा अलगी है जो फंजाई के साथ अब ना सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो कर रहा, तो इस अलगी का देखिए Niche अब बड़ा हो गया। और उसी तरह से इस फंजाई का भी Niche जो देखिए ना अब इसके कंपैरिजन में Realized niche में ये बड़ा हो गया। That means जब भी आपका दो ऑर्गेनिज्म आपस में इंटरेक्ट करे Fundamental niche को छोड़ने के बाद Realized niche में और एक दूसरे के ऊपर positive interaction mean symbiotic association हो, तो उस टाइम आपका एक्सेप्शनल केस होगा, Realized niche जो है वो ब्रॉड होगा as compare to the fundamental niche. Exam में पूछता है, याद रखिएगा। एग्जाम्पल हमारे पास Legumes है जो कि हेजल के साथ होता है, Lichen मैंने कहा। नेक्स्ट है हमारा स्पेशल और habitat niche. देखिए स्पेशल और habitat niche को समझने के लिए पॉन्ड इकोसिस्टम है, इसको जानिएगा। ये पॉन्ड में आपके फिशेस हैं, ये आपके पॉन्ड में ढेर सारे आपके फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, और ये एक लिटोरल जोन में एक प्लांट है जो कि रूटेड प्लांट है, और ये सबमर्ज्ड आपके प्लांट्स भी हैं यहाँ पे। तो इन प्लांट्स का ये वाला पोजीशन जो है ना इस पॉन्ड इकोसिस्टम में, ये एक्चुअल स्पेस यहाँ पे घेर रहा है इस पॉन्ड इकोसिस्टम में, तो ये इनका क्या हो जाएगा, micro habitat और स्पेशल और habitat niche हो जाएगा। तो ये फिश इनका क्या है, that is the habitat niche इस पॉन्ड इकोसिस्टम में। तो सिंपल है। नेक्स्ट है हमारा trophic niche. Trophic niche में देखने के लिए हमें पैरामीटर ऑफ उसमें देखना पड़ेगा कि ट्रॉफिक लेवल में कौन से लेवल में इनका ट्रॉफिक पोजीशन है। देखिए functional position और food for habit of organism in the ecosystem, means यहाँ पे ये वाला प्लांट जो है ना these all are producer, तो ये आपका ट्रॉफिक लेवल फर्स्ट में आता है, that is the producer. ये प्लांट का ट्रॉफिक पोजीशन क्या हुआ, प्राइमरी प्रोड्यूसर, ये वाला एरिया, ये इनका trophic niche हुआ। वही फिश जो है हमारे क्या खाते हैं, प्लांट्स को खाते हैं, तो फिश का पोजीशन इस आपके पैरामीटर में देख सकते हैं, ये वाला पोजीशन है। Why, because these fish are herbivores, ये प्लांट्स के ऊपर फीड करता है, तो ये फिश का ये पोजीशन इनका क्या है, trophic niche है। फिर उसके बाद मल्टी डायमेंशनल और hypervolume niche क्या होता है। देखिए इस फिश को सिर्फ प्लांट्स नहीं चाहिए, इस फिश को वाटर चाहिए, इस फिश को ढेर सारे दूसरे कंडीशन चाहिए अपने सर्वाइवल के लिए, वहाँ का टेम्परेचर, मॉइस्चर, तो वो सारा जो है ना आपके मल्टी डायमेंशनल और हाइपर वॉल्यूम में आता है। और वो कौन से कंडीशन, वो सारे कंडीशन इस फिश के सर्वाइवल के लिए जो कि इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे रुक के मैं अपने बुक के बारे में बताऊँ, टेक्स्ट बुक ऑफ बॉटनी, जिसके वॉल्यूम फर्स्ट में माइक्रोब्स के अंदर आपको वायरस और बैक्टीरिया का डिटेल मिलेगा, क्रिप्टोगेम्स के अंदर आपको algae, fungi, lichen, bryophyte, pteridophyte बहुत अच्छे से डिस्क्राइब करा हुआ है, फिर जिम्नोस्पर्म भी अलग से डिस्क्राइब करा हुआ है। और ये बुक का कवर पेज है, ये इस बुक का I S B N number है। इस बुक के दो यूनिक फीचर्स की बात करें तो इस बुक में जितने भी टॉपिक्स हम लोगों ने डिस्क्राइब करा हुआ है वो बुलेट पॉइंट फॉर्म में है, दैट मीन्स पैराग्राफ फॉर्म में नहीं है। सेकंड चीज़, इस बुक के मैक्सिमम टॉपिक का एक्सप्लेनेशन जो है ना आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बुलेट पॉइंट फॉर्म में दिया हुआ है, जिसे रिमाइंड करने में आपको समझने में बहुत आसानी होगी। और यहाँ पे अगर आपको मेरे bsc के कंप्लीट वीडियोस चाहिए, प्लस इस लेक्चर का अगर आपको PDF चाहिए, जितने भी लेक्चर्स मैंने अपलोड करा उन सब का अगर आपको PDF एक्सेस करना तो प्लस बुक ऑर्डर करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सब का लिंक है, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट। देखिए इकोलॉजिकल इक्विवेलेंट क्या होता है, these are the group of species, वो स्पीशीज जिनका ज्योग्राफिकल एरिया डिफरेंट हो, साथ में इनका टेक्सोनॉमिक जो पोजीशन है ना वो भी डिफरेंट हो, मगर इनमें सेम क्या होना चाहिए, इनका निच जो है ना अगर सेम हो then we called it in ecological equivalent. For example cow of India, यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं, और कंगारू। देखिए ये कंगारू जो है ऑस्ट्रेलिया में है, काउ जो है आपका इंडिया में है। देखो ज्योग्राफिकली ये डिफरेंट हो गया, टेक्सोनॉमिक पोजीशन भी इनका बिल्कुल फैमिली जो है बिल्कुल डिफरेंट है, मगर इन दोनों का क्या है, ये भी घास खाता है, that means these are the herbivores, वही आपका काउ भी घास खाता है, दोनों घास खाता है, बट टेक्सोनॉमिकली और ज्योग्राफिकली डिफरेंट है, दैट मीन्स ये दोनों आपका क्या आ जाएगा, that comes under the ecological equivalent. वही साथ में यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल कारगिल का यहाँ पे एप्रिकॉट ट्री है जो कि बहुत ही फेमस है, वही केरला में बनाना ट्री है। तो ये टैक्सोनॉमिकली आपका जो है ना ज्योग्राफिकली तो डिफरेंट हुआ, ये कारगिल में है, ये केरला में है। वही सेम चीज़ टैक्सोनॉमिकली ये आपका रोजेसी फैमिली आता है, ये आपका मोनोकॉट है म्यूजेसी फैमिली में आता है। तो टैक्सोनॉमिकली और ज्योग्राफिकली डिफरेंट है, but these both belongs to the same trophic niche, means ये दोनों क्या है, these are the producer. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, that it comes under the ecological equivalent. फिर लास्ट में हमारा आता है Guilds. तो क्या है ये, ग्रुप ऑफ दो स्पीशीज जो कि डिफरेंट टेक्सोनॉमिक पोजीशन में हो but exploit the same class of resources almost in similar manner. यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा, मींस फॉर एग्जांपल ये सारे फ्लावर्स हैं और ये सारे फ्लावर जो है एनिमोफिली मींस इनके यहाँ पॉलिनेशन जो होती है वो विंड के थ्रू होती है। तो ये सारे फ्लावर्स क्या कर रहे हैं, विंड को एज ए रिसोर्स एक्सप्लॉइट कर रहा है इन सिमिलर मैनर, और ये फ्लावर डिफरेंट टेक्सोनॉमिक पोजीशन है बट ये क्या कर रहे हैं, same class of resource mean wind को यूज कर रहा है for the transfer of pollen grain. सारे है टेक्सोनॉमिक पोजीशन इन सब के सारे फैमिलीज डिफरेंट है, तो ये सारे फ्लावर्स हमारे लिए क्या हो जाएगा, that comes under the guild. मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो जो है ना आपके लिए यूजफुल रहा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए।